Hello everyone, welcome to GS by Dr Vipan Goyal YouTube channel. So आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हमारे current affairs और ये detail discussion. What is this detail discussion? Detail discussion में मैं आपको बता दूं कि हम current affairs को पढ़ने कैसे वाले हैं। एक मैं आपको न्यूज़ दिखाऊंगा, ठीक है, न्यूज़ सुनना है, समझना है, और ये न्यूज़ जो है आपको सिर्फ इंग्लिश में दिखेगी और आपको सिर्फ समझना है, ठीक है। उससे क्या क्वेश्चन निकल सकता है वो उस न्यूज़ से मैं तुम्हें बताऊंगा और हम उसको रिलेट करेंगे GeneralStudies से, जीके के साथ रिलेट करेंगे। क्यों रिलेट करेंगे? क्योंकि आजकल जो एग्ज़ाम्स हो रहे हैं वहाँ से जो आपको current affairs का पार्ट पूछा जा रहा है वो ऐसा नहीं पूछा जा रहा एक क्वेश्चन पूछा उसके चार ऑप्शन दिए और टिक किए और निकल गए, नहीं, वो आपको जीके जीएस के साथ रिलेट कर रहा है। तो वो उस तरीके के current affairs हम डिस्कस करेंगे और उस तरीके से चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैसे लिंक किया जा सकता है, ठीक है, और कैसे जीके के साथ या जीएस के साथ लिंक करके पेपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कुछ मैं स्टेटमेंट बेस वाली चीज़ें भी मैं अगर आपको करवाऊंगा। अगर मैंने बाई चांस कोई क्वेश्चन ऐसा स्टेटमेंट बेस वाला नहीं लिया, ठीक है, स्टेटमेंट बेस वाला नहीं लिया, तो आपको मैं बता दूंगा कि वहाँ से कैसे पेपर में क्वेश्चन फ्रेम किया जा सकता है। क्वेश्चन जो होंगे वो बाइलिंगुअल ही होंगे हमारे, देखेंगे अभी आप, आप, आप लोग जो है इंग्लिश और हिंदी में होंगे, लेकिन जो सिर्फ न्यूज़ वाला पार्ट है ना, वो न्यूज़ वाला पार्ट आपको इंग्लिश में दिखेगा और आपको उसको सुनना है, समझना है। और ख़ास करके जो बड़े एग्ज़ाम हैं जैसे CDS का है, CAPF का है और PCS के एग्ज़ाम्स हैं, उनमें आपको ये बहुत हेल्प करने वाले हैं, क्योंकि अभी रिसेंटली जो है इनमें बहुत ज़्यादा ट्रेंड चेंज देखने को आपको मिला है और जो इसके इक्विवेलेंट एग्जाम्स हैं उसमें ट्रेंड देखने को मिला है। हो सकता है कि CGL, CHSL, railways में भी थोड़ा बहुत ट्रेंड चेंज आके आ जाए और आपको, अ, जो है ये चीज़ सीरीज़ हेल्प करे। लेकिन तैयार रहना है हर चीज़ के लिए, क्योंकि, अ, मैं हमेशा आपको बताता हूँ कि चीज़ें सिंपल नहीं हैं। अब जो है छोटे से छोटे एग्जाम में भी लेवल बढ़ने लग गया है। तो आज हम ट्वेंटिएथ ऑफ जून के current affairs डिस्कस करेंगे और ये जो current affairs का जो पार्ट है जो मैं स्टैंडर्ड न्यूज़पेपर से ही लूँगा, जैसे आपका हिंदू का पेपर है, the hindu न्यूज़पेपर है, और इंडियन एक्सप्रेस है, लाइव मिंट है, और जो है बिजनेस स्टैंडर्ड है, इकोनॉमिक टाइम्स हैं, पी आई बीज़ हैं, इस तरीके की स्टैंडर्ड न्यूज़ ही हम लेंगे और जिससे आपको हेल्प करेगी और एग्जाम में आपको क्वेश्चंस आएंगे। और इस क्लास को लेके आ रहा हूँ मैं, मेरा नाम है Dr Vipan Goyal. तो बढ़ते हैं जी आगे। आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं ये डिफरेंट सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, आप मुझे यहाँ पे फॉलो कर सकते हो, लेकिन टेलीग्राम चैनल के साथ आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पे फॉलो करना है, क्योंकि यहाँ से ही सारे लेक्चर, सारे पीडीएफ सब कुछ आपको शेयर किया जाता है। current affairs के सारे पार्ट्स यहाँ पे शेयर किए जाएंगे और current affairs की पीडीएफ्स यहाँ पे शेयर करी जाएंगी। आप मुझे Instagram के ऊपर पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे, और इन सबके लिंक जो हैं डिस्क्रिप्शन और कॉमेंट सेक्शन में आपको गिवन है। आप मेरे पेड कोर्स के माध्यम से भी पढ़ सकते हैं। आप मेरे paid course just four ninety nine rupees की वैलिडिटी, फोर नाइन्टी नाइन rupees में ले सकते हैं एक साल की वैलिडिटी के साथ।
और ये सारे पेड कोर्सेज जो हैं, जैसे SSC की या इक्विवेलेंट एग्जाम है उसके लिए, या पीसीएस है या इक्विवेलेंट एग्जाम है CDS CAPF के लिए, आप ये कोर्सेज ले सकते हैं। और ये कोर्सेज हैं कौन से, ये वाले सारे कोर्सेज हैं। आप जो है StudyIQ ऐप और वेबसाइट आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आप डाउनलोड करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर होम पेज नजर आएगा। सर्च बार में मेरा नाम डाल देना Dr Vipan Goyal, तो आपको मेरे सारे कोर्सेज के लिंक नजर आ जाएंगे। फिर भी ना पता लगा तो वीडियो के खत्म होने के बाद जो है कमेंट सेक्शन और जो है हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स, उसमें आपको ये सारे कोर्सेज दिख जाएंगे। अदरवाइज ऐप के ऊपर Dr Vipan Goyal कोर्सेज भी देख सकते हो, तो ये सारे कोर्सेज आपको दिख जाएंगे। और इन सभी कोर्सेज में VIP499 coupon code लगाना है और आपको सारे कोर्सेज 499 rupees में आपको मिलेंगे, कोई भी जो इंडिविजुअल कोर्स परचेज आप करोगे। और अगर आप Mahapack परचेज करोगे, ठीक है, तो ये आपको ट्रिपल नाइन में मिलेंगे, क्योंकि इसमें हमारे तीन बेस्ट कोर्सेज हैं, इसमें भी तीन बेस्ट कोर्सेज हैं SSC के एग्जाम के लिए और पीसीएस एग्जाम के लिए। और अगर आप CDS, CAPF या पीसीएस या पीसीएस के इक्विवेलेंट एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा ये। और अगर आप वन डे एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हैं तो आप सारा SSC Mahapack ले सकते हैं, तो आप देख लेना जैसे भी आपको अच्छा लगे, ठीक है। तो देखिए जी, न्यूज़ हमारी क्या कहती है। तो ये जो न्यूज़ है ये इकोनॉमिक टाइम से हमने लिया है और इकोनॉमिक टाइम से हमने इस चीज़ को लिया है और देखते हैं कि क्या है ये पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ पे एक रिसेंट अभी रिपोर्ट आई है जिसने सजेस्ट किया है India's future line of credit to Africa could focus on the defence export to meet the requirement of the continent. कहने का मतलब यहाँ पे सिर्फ न्यूज़ ये थी कि लाइन ऑफ क्रेडिट हमने दिया है अफ्रीका को। अब यहाँ पे एक तो सिंपल क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है, now the second is what is this line of credit. ये लाइन ऑफ क्रेडिट क्या होता है कि जो पुअर कंट्री होती हैं, जो गरीब कंट्रीज होती हैं, उसको हम कम रेट के ऊपर, इंटरेस्ट रेट के ऊपर जो है लोन दे देते हैं और उसको हम सॉफ्ट लोन के नाम से भी जानते हैं। और इसमें जो कंट्री पैसा देती है, यानी कि जो एक तो बोरोअर हो गया जिसने लिया और जिसने दिया एक लेंडर हो गया, ठीक है। तो बोरोअर कंट्री जो ले रही है पैसा, इस लेंडर कंट्री को जो है इंटरेस्ट के साथ जो भी इन्होंने फिक्स किया होगा वो आपको पे करेगी। और ये ध्यान रखना है, ये कोई ग्रांट नहीं है, ये ग्रांट नहीं है, ये लोन है। क्यों? अब लोन इसीलिए है क्योंकि ये जो है फिक्स इंटरेस्ट रेट पे कर रही है with in the time limit, ये ध्यान रखना। और इसमें कोई जो आपकी लिमिट है उसको रोका जा सकता है, बिल्कुल कोई भी जो लेंडर कंट्री है या बोरोअर कंट्री है, जैसी वो लिमिट आ रही है उसको रोका जा सकता है, कभी कम ज़्यादा किया जा सकता है। और दूसरी बात यहाँ पे ये है कि जब आपकी अमाउंट जो आपने फिक्स करी थी उसके बाद आप जो है पैसा नहीं निकाल सकते, ठीक है, वो आप मैक्सिमम लिमिट तक निकाल सकते हैं, ये ध्यान रखना। और ये ध्यान रखना it's not a grant, it's a loan, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। ये वन लाइनर टाइप में आ सकते हैं और ये आपको जो है one two one two, none of these, all of these, इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये रिसेंट ये न्यूज़ में थी, तो आपसे क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है rapid financing instrument and rapid credit facility, ये प्रोविज़न है लेंडिंग की, ये किसकी प्रोविज़न है? देखिए अभी रिसेंट हमने जब हमारे वर्ल्ड में कोरोना वायरस आया था तो उसमें ये चीज़ें देखने को आपको मिली थी, रैपिड क्रेडिट फैसिलिटी और रैपिड फाइनेंसिंग इंस्ट्रूमेंट। और ये जो एक तरह का लोन था ये आईएमएफ लोन प्रोवाइड करती है। Answer number B is the correct answer. IMF के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन में। और ये बैलेंस ऑफ पेमेंट जो क्राइसिस कंट्री हैं उनको ये लोन प्रोवाइड करती हैं। ये balance of payment crisis country को आईएमएफ लोन प्रोवाइड करती है और वॉशिंगटन में इसके हेडक्वार्टर हैं। ये आईएमएफ जो होती है ये अपने मेंबर नेशन को ही लोन प्रोवाइड करती है, मेंबर नेशन को ही लोन प्रोवाइड करती है शॉर्ट टर्म के लिए, लंबे समय के लिए नहीं, शॉर्ट शॉर्ट टाइम के लिए लोन प्रोवाइड करती है। और आईएमएफ वो ऑर्गेनाइजेशन है जो कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक की रिपोर्ट हमें प्रोवाइड करती है। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक मतलब देश की आर्थिक स्थिति क्या है किसी भी देश की, वो हमें पता करवाती है आईएमएफ। यहाँ पे देखिए emerging emergency financing rapid credit facility जो हेल्थ डिजास्टर्स के लिए दी गई थी, और ऐसा ही आपका जो है रिलीफ ट्रस्ट और आईएमएफ जो है पुअर पब्लिक हेल्थ हैजार्ड्स को देखने के लिए ये पैसा प्रोवाइड करती है IMF. So this is very very important point, clear, ये ध्यान रखना है। तो मैंने आपको पहले क्वेश्चन में ही दिखा दिया कि मैं किस तरीके से करवाने वाला हूँ। न्यूज़ जो होगी उसको समझेंगे कि है क्या न्यूज़, उससे क्या क्वेश्चन निकल सकता है, वन लाइनर्स क्या बन सकते हैं, फिर हम एक एमसीक्यू डिस्कस करेंगे जो मैंने अभी आपको करवाया है। इसी तरीके से हम आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना किस तरीके से आपको ये क्लास लगी और ये अप्रोच सही है गलत है, जो भी अगर आप इसमें संशोधन कोई अमेंडमेंट करना चाहते हैं, कोई बदलना चाहते हैं तो भी आप मुझे बताएंगे। तो स्टार्ट करेंगे जी आगे। अच्छा, आईएमएफ के लिए मैं आपसे बात करना चाहूँगा कि जो आरबीआई ने बोला है कि आरबीआई ने बोला है कि जो अभी हमारी जो है इंडिया की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है, लेकिन जो आईएमएफ बोल रही है इंडिया जो है फोर्थ प्लेस के ऊपर चली जाएगी कब, 2025 में, और फिफ्थ थर्ड प्लेस पे आ जाएगी 2027 में। ये आपकी इकोनॉमीज आ जाएंगी। आईएमएफ में प्रेडिक्शन करी है, ये ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। ये अगेन न्यूज़ है, यहाँ पे ध्यान रखना है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी है, it's not international atomic energy agency, दोनों डिफरेंट है, एटॉमिक एनर्जी और एनर्जी। यहाँ पे इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है ये बताती क्या है कि जो रशिया से ज़्यादा ऑयल है वो इंडिया और चाइना ले रहे हैं बहुत ज़्यादा डिस्काउंटेड प्राइस के ऊपर। चाइना ने भी अपनी जो इंपोर्ट है वो बढ़ा दिया है, इंडिया ने भी बहुत ज़्यादा इंपोर्ट आपका बढ़ा दिया है। पहले जो है हम बहुत ही क्वांटिटी कम लेते थे, लेकिन अब हम टू मिलियन बैरल जो है पर डे लेने लग गए हैं, ये ध्यान रखना है। ऐसे ही चाइना ने भी पाँच लाख बैरल से तो दो पॉइंट दो बैरल पर डे कंजम्पशन आपकी कर दी है। और रशिया का जो एक्सपोर्ट है वो आपका जो एवरेज है 3.87 मिलियन बैरल पर डे रहा है 2022 का यूक्रेन क्राइसिस के बाद। और ये न्यूज़पेपर था आपका इंडियन एक्सप्रेस का न्यूज़ था। अब यहाँ पे स्टेटमेंट बेस कैसे पूछे जा सकते हैं question, what is this international energy agency, इसके हेडक्वार्टर वगैरह, क्योंकि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी अलग है, ठीक है। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है 1974 में बनी थी और इसके हेडक्वार्टर पेरिस में है। और आईएईए international atomic energy agency के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पे हैं? दैट इज़ वियना, वियना के अंतर्गत, ऑस्ट्रिया के अंतर्गत देखने को हमें मिलते हैं। और इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं उनका नाम है फतीहा बिरोल, फतीहा बिरोल, ये याद रखना है। इसके 30 मेंबर नेशन है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के। 2017 में जो इंडिया है उसका पार्ट बना था, एसोसिएट मेंबर बना था, एसोसिएट मेंबर। और 2021 में हमने स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप करी थी इनके साथ, international energy, international energy agency के साथ। This is very important point, clear. अब देखेंगे क्वेश्चन हमारा स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे स्टेटमेंट बतानी है आपको ट्रू कौन सी है। इंडिया और चाइना जो है बिगेस्ट बायर्स हैं डिस्काउंटेड रशिया क्रूड ऑयल का, ये बिल्कुल सही है आपका, अभी हमने बात करी है। और मई के अंतर्गत जो क्रूड एक्सपोर्ट है रशिया का वो एवरेज 3.87 बैलन, मिलियन बैरल रहा था, ये भी सही है। तो दोनों स्टेटमेंट आपके सही हैं। आंसर नंबर क्या बनेगा जी आपका, सी ऑप्शन बनेगा। और ये जो ये आई ए ए है, that is international energy, energy agency, ये रिपोर्ट हमें देती है वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट। जैसे इकोनॉमिक आउटलुक कौन देता है, आईएमएफ। एनर्जी आउटलुक कौन देता है आपका, आईईए। और मैं आपसे बात करना चाहूँगा क्योंकि एनर्जी की बात आई है, अभी इस साल यूनियन बजट 2023-24 की अगर मैं बात करता हूँ, हमारा 35,000 करोड़ रुपया हमने खर्च करने की बात करी है एनर्जी ट्रांजिशन प्रोग्राम में, एनर्जी ट्रांजिशन। और 19,700 करोड़ रुपया जो है हमने ग्रीन हाइड्रोजन में इन्वेस्ट करने की बात करी है। और नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन जो हमारा है, जिसके अकॉर्डिंग हम इंडिपेंडेंट बन जाएंगे एनर्जी के अंतर्गत दो हज़ार सैंतालीस में, 2047 में इंडिपेंडेंट बन जाएंगे नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के अकॉर्डिंग। इंडिया ने आईईए के साथ जो है एग्रीमेंट साइन किया है for the security, for the energy security, stability, sustainability वगैरह। और एनर्जी के साथ में अगर मैं बात करूँ, प्रधानमंत्री मोदी ने जो है एनर्जी वीक सेलिब्रेट किया था बेंगलुरु में, तो answer number C. Now the next news is, यहाँ पे देखो दो तीन चीज़ें हैं। यहाँ पे एक तो ये है कि राजस्थान किसान महोत्सव जो है वो जयपुर में हुआ, अशोक गहलोत जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने ऑर्गेनाइज किया। और इसमें पहले दिन ही लंपी डिजीज़, लंपी डिजीज़ के लिए 175 करोड़ रुपए जो है यहाँ पे दिए गए। अब ये what is this lumpy disease, ये पूछा जा सकता है। तो पहला पॉइंट तो जगह जयपुर और दूसरा लंपी डिजीज़ क्या है। और लंपी डिजीज़ में क्या है, जितने भी जो ये वायरल डिजीज़ है आपकी, ठीक है, वायरल डिजीज़ है इस तरीके की आपने देखा होगा। और ये वायरल डिजीज़ है जैसे जो ब्लड फीलिंग इंसेक्ट होते हैं वो इसको फैलाते हैं। और इसमें ये जो पहली आपकी प्रॉब्लम देखने को मिली थी वो ज़ैम्बिया में 1929 में देखने को मिली थी। उसके बाद अफ्रीकन कंट्रीज़, फिर धीरे धीरे जो है आपकी साउथ एशिया, चाइना में धीरे धीरे फैली। लेकिन सबसे पहली बार हमें ज़ैम्बिया 1929 में देखने को मिली थी। और हमने कहा कि वायरल है, फैलती मच्छरों से है, मतलब इंसेक्ट वगैरह से। ये वायरल कौन सा वायरस है, जीनस क्या है इसका, कैप्री पॉक्स वायरस।
कैप्री पॉक्स वायरस जो है आपका जीनस है, ठीक है। ये उस फैमिली से बिलोंग करता है जैसे जिसमें स्मॉल पॉक्स, मंकी पॉक्स, ये हमें वायरसेस देखने को मिले, उसी फैमिली से ही बिलोंग करता है। अब क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे स्क्रीन के ऊपर क्या कहता है। राजस्थान चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत ने राजस्थान किसान महोत्सव लॉन्च किया। ये कहाँ पे लॉन्च किया? जयपुर में। Answer number D is the correct answer. अब आप समझे होंगे, क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है, क्वेश्चन लंपी डिजीज़ के ऊपर भी पूछा जा सकता है, वायरल है, कौन सा जीनस है, कैसे फैलता है, ऐसे भी पूछा जा सकता है। तो आपको ध्यान रखना है हर चीज़ का, कैसे पेपर में क्वेश्चन फ्रेम किया जाएगा, और मैं, मैं तुरंत आपको बताता चला जाऊंगा। यहाँ पे ये न्यूज़ हमने the hindu न्यूज़पेपर से कवर करी है। डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स 3.0 अभी रिलीज़ किया गया है जम्मू कश्मीर में, और जिसमें जम्मू डिस्ट्रिक्ट जो है टॉप नंबर पोजीशन के ऊपर आया है। उसके बाद डोडा, सांबा, पुलवामा, श्रीनगर और ये वाले जगहें आई हैं। ये स्टेटमेंट जो है ये जम्मू कश्मीर वाले स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन बाकी स्टूडेंट्स के लिए सिर्फ जम्मू डिस्ट्रिक्ट याद कीजिए कि डिस्ट्रिक्ट गवर्नेंस इंडेक्स में, अ, जम्मू रैंक वन पे, अ, जम्मू डिस्ट्रिक्ट रैंक वन पे आया है। और इस पैरामीटर में हम 10 एरियाज़ को कैप्चर करते हैं, agriculture, light activity, commerce, welfare, financial legislation, public infrastructure वगैरह वगैरह। अब बात यहाँ पे ये है, क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है कि हमारा डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स में 10 में से आपकी six point three point seven, six point three point seven जो है आपका रैंक लेके सबसे टॉप पोजीशन के ऊपर कौन आया है? Jammu. Answer number B, Jammu is the correct answer. और ये गुड गवर्नेंस इंडेक्स में हमारे 10 पैरामीटर्स जो होते हैं वो क्या होते हैं? Agriculture, environment, citizen centric governance, public health और public infrastructure, utilities, economic governance, social welfare, judicial, public security, human resource development, commerce and industry. ये 10 फैक्टर जो है हम देखते हैं, ये ध्यान रखना है। और मैं यहाँ पे जम्मू कश्मीर के लिए बारे में बात करना चाहूँगा कि जम्मू कश्मीर आपकी पहली स्टेट ऐसी है, पहली यूनियन टेरिटरी ऐसी है जिसने ई गवर्नेंस मॉडल के ऊपर बात करी है। अभी धीरे धीरे और भी कंट्रीज़ जो हैं, और भी सारी स्टेट्स जो हैं इसके ऊपर आ रही हैं, गुड गवर्नेंस में देखने को आपको मिल रही हैं। अच्छा, गुड गवर्नेंस डे कब होता है? 25 दिसंबर को होता है, जिस दिन हम अटल बिहारी वाजपेयी जी की बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करते हैं। जम्मू के लिए मेरे दिमाग में एक क्वेश्चन और है, खेलो इंडिया, यू, अ, खेलो इंडिया विंटर गेम्स। अगर खेलो इंडिया विंटर गेम्स पूछा तो वो गुलमर्ग में हो रही हैं, ठीक है। अगर उसने पूछा youth games, Khelo India youth games, तो वो मध्य प्रदेश में हो रही हैं, याद रखना। और इंडिया, इंडियन रेलवे ने एक हिस्ट्री क्रिएट करी है और वर्ल्ड का हाईएस्ट चिनाब रेलवे ब्रिज वो भी जो है आपका जम्मू कश्मीर में है। Answer number B is the correct answer. Next news हमने ली है हिंदू से, बिजनेस लाइन से ली है। यहाँ पे देखिए जी, अब यहाँ पे N A B F I D, in, uh, National Bank for Infrastructure Financing and Development, इन्होंने 10,000 करोड़ रुपए रेज किए हैं पहली बार अपने बॉन्ड्स इशू करके। और ये बॉन्ड्स जो हैं आपके इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड्स होते हैं, ये अनसिक्योर्ड होते हैं।
Non convertible, non convertible का मतलब क्या है कि इसको रुपी में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता। और ये जो है दस हज़ार करोड़ रुपए इन्होंने रेज किए हैं यहाँ पे। और ये जो N A B F I D है इसको 2021 के एक्ट के अकॉर्डिंग सेटअप किया गया था। और ये शेयर होल्डिंग सारी की सारी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आती है, लेकिन ये कंट्रोल किसके अंदर आती है? आरबी एक्ट 1934 के अंतर्गत, रेगुलेशन सुपरविजन उसके अंतर्गत देखने को मिलती है। और इसमें जो इन्वेस्टेड इक्विटी है वो 20,000 करोड़ रुपी है और ग्रांट जो है 5,000 करोड़ रुपए की देखने को आपको मिलती है। सो यहाँ से क्वेश्चन देखिए जी क्या है, पहले तो किसने रेज किया, कितना किया, और ये unsecured non convertible debt securities हैं या कन्वर्टेबल डेट सिक्योरिटीज़ हैं, कब इस्टेब्लिश किया गया, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आता है या किसके द्वारा रेगुलेट किया जाता है, ये इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे देखिए जी किसने रेज किए पैसे, तो ये रेज किए थे national infrastructure finance and development bank ने रेज किए थे पैसे, आंसर नंबर वन। अब अगर मैं बात करूं ये N A B F I D की, जो मैंने आपसे बात करी थी 2021 के अंदर एक्ट के अंतर्गत आया है और आपके लागू हुआ है अप्रैल 19 2021। स्टैट्यूटरी बॉडी है, पार्लियामेंट्री लॉ द्वारा बनाई गई बॉडी है। कैपिटल जो है आपका वन लाख रुपी जो है यहाँ पे ऑथराइज शेयर देखने को मिलता है। और ये fifth, fifth all India financial institution आता है आरबीआई द्वारा जो सेटअप किया गया था। इससे पहले EXIM bank, NABARD, national new जो है नेशनल हाउसिंग बैंकिंग और सिडबी आते हैं चार, और पांचवा अब आ चुका है आपका N A B F I D. और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? मुंबई में देखने को हमें मिलते हैं। ये ध्यान रखना है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए जी अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, ये न्यूज़ कवर हुई है आपकी। इसमें बोला गया है कि जो रेप केसेस हैं जापान के अंतर्गत, उसमें रेप को as a non consensual sexual intercourse की अगर हम बात करें, यानी कि by the use of force, और इसमें एज आपकी इंक्रीज कर दी गई है तेरह से सोलह। कहने का मतलब अगर आप अपनी मर्जी से सेक्सुअल रिलेशनशिप रख रहे हैं दूसरे के साथ तो सोलह साल से कम आप नहीं रख सकते। दूसरी बात यह है कि कोई भी अगर पर्सन है रेप किसी रेप का विक्टिम है तो वो अपना केस फाइल कर सकता है। पहले दस साल के अंतर्गत अगर रेप हुआ है तो वो दस साल के अंतर्गत आपका केस रजिस्टर कर सकता था। अब वो पंद्रह साल यानी कि पाँच साल बढ़ा दी गई है। वो जब रेप हुआ उसके पंद्रह साल में कभी भी अपना जो है I mean rape file case कर सकता है। और इसके लिए एक प्रोटेस्ट देखने को आपको मिला था, फ्लावर डेमो। ये कहाँ पे? अगेन जापान में। किसके लिए? For sexual violence and acquittal in rape cases. तो यहाँ पे क्वेश्चन देखिए जी, ध्यान से समझिए कि यहाँ पे पूछा जा सकता है कि ये फ्लावर डेमो है क्या, व्हाट इज दिस, ये न्यूज़ में आया था, ठीक है। तो ये जापान में है, sexual violence and acquittal in rape cases के अंतर्गत दस से पंद्रह साल वाली एज हमने करी है, आ, मतलब केस फाइल करने की, और तेरह से सोलह साल एज करी है कॉन्सेंट की, ये ध्यान रखना है। यहाँ पे देखिए जी, Sexual crime laws and raise the age of consent from 13 to 16 किसने करी है? जापान ने। आंसर नंबर वन। और जापान को हम लैंड ऑफ राइजिंग सन के नाम से जानते हैं, land of rising sun. Japan का शेयर सबसे ज़्यादा है एडीबी में, एशियन डेवलपमेंट बैंक में, और यूएस का दोनों का बराबर है। एशियन डेवलपमेंट बैंक के हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में देखने को हमें मिलते हैं। Answer number A Japan. ये न्यूज़पेपर, ये न्यूज़ आई थी, ठीक है। पेंटागन पेपर्स, ये पेंटागन पेपर्स किसके साथ रिलेट करते हैं? यूएस वियतनाम वॉर के साथ रिलेट करते हैं, जो कि 1955 में देखने को आपको मिली थी। अभी जो डेनियल एल्सबर्ग जिन्होंने इसके बारे में बताया था और इनकी अभी डेथ हो चुकी है, तो न्यूज़ में पेंटागन पेपर्स पूछा जा सकता है कि Pentagon papers related with the US and Vietnam war. This is very very important, clear. तो यहाँ पे देखिए जी, recently Daniel Ellsberg American analyst, इनकी डेथ हो गई है, 92 के थे, और पेंटागन पेपर इन्होंने 1971 में लीक किए थे, और यूएस और कौन सी कंट्री के बीच में वॉर की बात कर रहा है? वियतनाम के बीच में, US and Vietnam. Answer number B is the correct answer, answer number B. अब ये यूएस और वियतनाम वॉर है क्या थी? एक्चुअली नॉर्थ और साउथ वियतनाम के बीच में वॉर चल रही थी 1 नवंबर 1955 को। नॉर्थ को सपोर्ट कर रहे थे आपके जैसे सोवियत यूनियन, चाइना वगैरह सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन साउथ को सपोर्ट कौन कर रहा था? यूएस सपोर्ट कर रहा था। और ये जो लड़ाई है 20 सालों तक चलती रही और आपकी एंडिंग वॉर होती है 1973 में। और उसके बाद आपकी तीन कंट्रीज कम्युनिस्ट स्टेट जो हैं रिलीज होती हैं, निकल के आती हैं 1975 में। मतलब आप समझ लीजिए अब ये क्वेश्चन क्या बनेगा। वियतनाम वॉर पूछा जा सकता है कब हुई थी, नॉर्थ को कौन सपोर्ट कर रहा था, साउथ को कौन सपोर्ट कर रहा था, और पेंटागन पेपर्स किसके साथ रिलेट करते हैं, ये पेपर में आ सकते हैं क्वेश्चन। ये स्टैटिक क्वेश्चन है, इसको सिर्फ याद करेंगे। पहला इंडियन जिन्होंने national collegiate table tennis association male athlete of the year award जीता है, उनका नाम है Mudit Dani. Answer number one is the correct answer, Mudit Dani. ये न्यूज़ में है जी, युगांडा में एक जो है टेररिस्ट जो है allied democratic forces I S I I S I S इनके द्वारा अटैक किया गया है, जिसमें 40 लोगों की डेथ हो चुकी है। युगांडा में 25 सालों में ये सबसे बिगेस्ट अटैक है। ये एनडीटीवी न्यूज़ की current affairs में मैंने वहाँ से लिया है। अब यहाँ पे आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है कि युगांडा अफ्रीकन कंट्री है, ये तो पता है, कौन से पार्ट में आती है, ईस्ट में आती है, वेस्ट में आती है, इसके सराउंडिंग कंट्रीज़ कौन सी हैं, लैंड लॉक्ड है या वाटर बॉडी कोई लिंक करती है, कुछ भी पेपर में पूछा जा सकता है। तो उसी के साथ रिलेट करके मैंने ये क्वेश्चन बनाया है कि युगांडा को जो है कौन सी कंट्री बॉर्डर शेयर करती है। यहाँ पे देखिए युगांडा ये है, युगांडा जो है पहली बात तो ईस्ट अफ्रीकन कंट्री है आपकी, ईस्ट अफ्रीकन कंट्री, जिसकी जो कैपिटल है वो है कंपाला, जिसकी हेड कैपिटल क्या है, कंपाला, ठीक है। और अपोलो अपोलो सीबाम्बी जो है इनके प्राइम मिनिस्टर हैं। नाउ सूडान जो है नॉर्थ में है, वेस्ट में Democratic Republic of Congo, east में कीनिया है, साउथ में तंजानिया है और साउथ वेस्ट में रवांडा है। और साउथ में युगांडा जो है ये लेक विक्टोरिया पड़ रही है यहाँ पे, और ये युगांडा लेक विक्टोरिया जो है युगांडा के साउथ में है। लेकिन लेक विक्टोरिया जो है इसको तीन बाउंड्री शेयर कर रहे हैं, एक तो युगांडा शेयर कर रहा है, कीनिया शेयर कर रहा है और तंजानिया शेयर कर रहा है। तो लेक विक्टोरिया भी यहाँ से पेपर में पूछा जा सकता है, तो यहाँ पे ध्यान रखना है, ठीक है। तो अब क्वेश्चन देखेंगे हमारे स्क्रीन के ऊपर ये क्या है। तो ये कौन कौन सी बाउंड्री शेयर करता है? ये बाउंड्री शेयर करता है आपका कीनिया शेयर करता है, कोंगो शेयर करता है, तंजानिया शो करता है, रवांडा शो करता है, नहीं नाइजीरिया नहीं था। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? डी, वन टू थ्री फोर बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। ये ध्यान रखना है, इस तरीके से पेपर में क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जी, ये न्यूज़ में था। एजुकेशन वर्किंग ग्रुप जो जी ट्वेंटी की मीटिंग हुई है वो पुणे में हुई है और इसमें बहुत सारी organisation O E C D, UNESCO, UNICEF ने पार्टिसिपेट किया है। तो यहाँ पे सिंपल क्वेश्चन बनेगा, जी ट्वेंटी की एजुकेशन वर्किंग ग्रुप कहाँ पे मीटिंग हुई है, ठीक है। बाकी जी ट्वेंटी की मीटिंग्स बहुत सारी हुई हैं अभी, वो मैं अभी आपको क्वेश्चन करवाऊंगा, उसमें आप देखना। तो यहाँ पे जी ट्वेंटी की मीटिंग एजुकेशन के लिए एजुकेशन वर्किंग ग्रुप की मीटिंग हुई है पुणे में, आंसर नंबर फोर। अब यहाँ पे देखिए जी, ये क्वेश्चन आपने इसको आ, मतलब क्वेश्चन देख के पहले तो आंसर देने की कोशिश करो फटाफट, बाकी मैं तुम्हें बताऊंगा। Second G twenty empower meeting जो ministry of women and child development की ने मिनिस्ट्री ने करी है, ये तिरुवनंतपुरम केरला में है। Research and innovation initiative gathering conference G twenty की जो हुई है वो धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में देखने को, को मिली है। G twenty disaster risk reduction working group ने अपनी सेकंड मीटिंग जो है मुंबई में करी है। जी ट्वेंटी की पहली infrastructure infrastructure working group meeting जो देखने को आपको मिली है वो आपकी पुणे में देखने को हमें मिली है। जी ट्वेंटी की कल्चरल वर्किंग ग्रुप, जो जी ट्वेंटी की कल्चरल वर्किंग ग्रुप की मीटिंग है वो आपको देखने को मिली है खजुराहो, खजुराहो में, खजुराहो मध्य प्रदेश में, और ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स है और चंडेल वंश की कैपिटल थी ये, चंडेल वंश की, ठीक है, कल्चरल कैपिटल थी, ये ध्यान रखना है। तो यहीं पे ही कल्चरल मीटिंग देखने को हमें मिली है। तो these are very important facts जो क्वेश्चन आ, आ जाते हैं। यहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के अंतर्गत अभी हिसार से कनेक्शन स्टार्ट होने वाले हैं, फ्लाइट ऑपरेशन स्टार्ट होने वाले हैं हिसार इंटरनेशनल एयरपोर्ट हरियाणा से। तो यहाँ पे क्वेश्चन देखिए जी क्या बन सकता है, सात सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए इसके लिए खर्च किए जाएंगे। क्वेश्चन ये बनेगा जी, रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम कब लॉन्च करी गई थी और किस चीज़ के लिए थी, इसका ऑब्जेक्टिव क्या था और किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है वगैरह वगैरह, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जी, रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम जो है ये लॉन्च करी गई थी ministry of civil aviation for regional airport development and enhancing the regional connectivity. तो सीधी सी बात यह है, रीजनल कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने ये लॉन्च करी है, दो हज़ार सोलह से लॉन्च करी है। सिविल एविएशन पॉलिसी दो हज़ार सोलह में देखने को मिलती है और ये दस सालों के लिए एप्लीकेबल देखने को हमें मिलती है, दस सालों के लिए।
और अभी रिसेंटली उड़ान पाँच पॉइंट ओ में जो है फाइव पॉइंट ओ में हम कनेक्ट कर गए हैं। और इससे पहले चार फेजेज़ आए हैं। चार फेजेज़ पहला 2017 में आया था जिसमें अनयूज्ड और अन सर्व्ड एयरपोर्ट्स कंट्री के उसको ओपन करने की बात करी गई थी। दूसरा फेज़ 2018 में था जिसमें आपने रिमोट और इनएक्सेसिबल पार्ट्स को कनेक्ट करने की बात करी थी। थर्ड फेज़ जो था 2018 में था जिसमें एयर कनेक्टिविटी आप हिली और रिमोट एरियाज़ में करेंगे। और पार्ट फोर जो था वो हम बात कर रहे हैं आइलैंड्स और जो आपके रिमोट एरियाज़ हैं उसको ऊपर फोकस करने की बात करी गई है। तो ये चार फेज़ ये हैं, पांचवा रिसेंटली ये लॉन्च किया गया है। तो this is very important point, clear, ये याद रखने हैं, ये पेपर में आ सकते हैं वही phase one, phase two, phase three, phase four वगैरह, कौन से ईयर वगैरह में, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन देखिए जी, रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम। देखो मैंने तुम्हें क्या था, ये ईयर पूछा जा सकता है, तो पहले तो आंसर अब टिक कर दो 2016, ठीक है। अब क्वेश्चन ये बना सकते हैं भी किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है, ठीक है, कितने सालों के लिए स्कीम एप्लीकेबल है, दस सालों के लिए आगे, दस सालों के लिए एप्लीकेबल है। और ये उड़ान टू पॉइंट उड़ान जो है वन कब लॉन्च किया, फेज़ वन कब हुआ, फेज़ टू कब हुआ, किस किस एरियाज़ को, रिमोट एरियाज़ को, हिली एरियाज़ को कौन कनेक्ट कर रहा है, कौन सा फेज़ कनेक्ट कर रहा था, पूछा जा सकता है। उड़ान स्कीम जो है उड़े देश का आम नागरिक, जिसमें कॉमन लोग जो हैं एक जगह से दूसरी जगह तक जाएंगे अफोर्डेबल प्राइस के ऊपर। अगर पाँच सौ किलोमीटर का डिस्टेंस है, आप पच्चीस सौ रुपये की फिक्स प्राइस के ऊपर एक घंटे में आप कवर कर सकते हैं। ये पहली फ्लाइट जो है 2017 में लॉन्च करी गई थी, लेकिन अगेन स्कीम था 2016 की, ये ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये स्टैटिक क्वेश्चन है। इंटरनेशनल फादर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है थर्ड संडे ऑफ जून को। Answer number D is the correct answer, answer number D. ये एक मोबाइल ऐप है, कौन सी? दुग्ध संकल्प साथी मोबाइल ऐप। ये दुग्ध संकल्प क्या है? ये मिल्क की क्वालिटी को इन्हांस करने के लिए, मिल्क की क्वालिटी कैसी है उसको पता करने के लिए की जाती है। ये ऐप मसूरी उत्तराखंड में लॉन्च करी गई, heavy minister, heavy industry minister doctor Mahendra Nath Pandey द्वारा लॉन्च करी गई। और ये सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस जो आपकी है Rajasthan electronic and instrument limited Jaipur, इसने इसको डिज़ाइन और डेवलप किया है, ये ध्यान रखना है। ऐप को डिज़ाइन किसने किया है, डेवलप किसने किया है, पूछा जा सकता है, जयपुर से डिज़ाइन किया गया है। और ये जो मोबाइल ऐप है हमें इंग्लिश, हिंदी, पंजाबी, तेलुगु और बाकी लैंग्वेजेस में भी आपके बारे में डिस्कशन करेगी कि भाई मिल्क प्रोडक्शन कितनी हुई है, मिल्क की क्वालिटी क्या है, कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं वगैरह वगैरह। और ये जो Rajasthan electronic and instrument limited company जो है जयपुर, जिसने इस ऐप को बनाया है, इसको मिनी रत्ना का स्टेटस है, ये भी ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं। ये दुग्ध संकल्प साथी मोबाइल ऐप उत्तराखंड से लॉन्च करी कि किसने लॉन्च करी? डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे, जो कि आपके union industry, union heavy industry minister हैं। Answer number one is the correct answer. और मसूरी उत्तराखंड से लॉन्च करी गई है।
अब ना आ, आगे क्वेश्चन देखिए जी, आगे न्यूज़ देखिए क्या है। आरबीआई ने अभी एक रिसेंटली पेनल्टी लगाई है आपकी ट्वेंटी लाख रुपीज़ की मन्नापुरम फाइनेंस को लगाई है, क्योंकि वो एनबीएफसीज के साथ मिलके काम नहीं कर रहा था, जो एनबीएफसीज काम करती हैं उस तरीके से काम नहीं कर रहा था। तो क्वेश्चन यहाँ तो ये बन गया भाई आरबीआई ने पेनल्टी किसको लगाई है, मन्नापुरम फाइनेंस को, कितने की, बीस लाख रुपए की। और now second question is NBFCs. ये एनबीएफसीज क्या होते हैं? ये कंपनी एक्ट जो उन्नीस सौ छप्पन है उसके अंतर्गत आपके इस्टेब्लिश किए गए हैं। ये पैसा इन्वेस्ट करते हैं कहाँ पे, shares, securities, chit funds, insurance business वगैरह वगैरह में। ये बैंकिंग सर्विसेज तो करते हैं लेकिन बैंकिंग लाइसेंस नहीं है। बैंकिंग सर्विसेज जो आपकी जैसे जो आप डिमांड डिपॉजिट्स होते हैं हमारे, करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट, वो नहीं करते ये। बाकी लोन देते हैं, क्रेडिट फैसिलिटी देते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, मनी मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन डिमांड डिपॉजिट्स में डील नहीं करते। और जैसे इन्वेस्टमेंट बैंक्स हैं, मोर्टगेज लैंडर्स हैं, मनी मार्केट फंड्स हैं, ये सारे किसके अंतर्गत आते हैं, एनबीएफसीज के अंतर्गत देखने को हमें मिलते हैं। ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे। और ये लिव लाइव मिंट से जो है मैंने ये न्यूज़ को कवर किया है। देखिए जी क्वेश्चन यहाँ पे, आरबीआई ने बीस लाख रुपए की फाइन मतलब पेनल्टी लगाई है मन्नापुरम फाइनेंस को। अब क्वेश्चन ध्यान से समझिए कि एनबीएफसी भी क्वेश्चन पेपर में आ सकता है, ध्यान रखना है ये क्वेश्चन। मैंने तुम्हें सारे पॉइंट्स बता दिए एनबीएफसी के लिए। अब यहाँ पे ईस्टर्न जोनल काउंसिल की थर्टींथ मीटिंग हुई है पटना में, ये ध्यान रखना है। अब क्वेश्चन यहाँ पे देखो जी, ईस्टर्न जोनल काउंसिल में कौन कौन सी स्टेट्स आती हैं, इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, कितनी जोनल काउंसिल्स हैं हमारी, और इसके चेयरपर्सन कौन होते हैं, वाइस चेयरमैन कौन होते हैं, ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो सिंपल क्वेश्चन तो ईस्टर्न जोनल काउंसिल की मीटिंग पटना में, और इसमें बिहार, झारखंड, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल के रिप्रेजेंटेटिव आते हैं, आए थे इस मीटिंग में। और हमारी छः जोनल काउंसिल हैं, पांच जोनल काउंसिल जो बनी थी जो that is state reorganisation act 1956 द्वारा बनाई गई थी, जिसमें नदर्न, सेंट्रल, ईस्टर्न, वेस्टर्न और सदर्न। ये नदर्न के हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली और सेंट्रल के इलाहाबाद, ईस्टर्न के कोलकाता, वेस्टर्न के मुंबई और सदर्न के चेन्नई, ये देखने को हमको मिलते हैं ये जोनल काउंसिल। और सिक्स्थ जोनल काउंसिल जो बनाई गई थी नॉर्थ ईस्ट बनाई गई थी, जो नॉर्थ ईस्ट काउंसिल एक्ट 1971 के अकॉर्डिंग बनाई गई थी। और इसमें ये सारी स्टेट्स जो देखने को आपको मिलती हैं, ये आपको पीडीएफ में दे दूंगा, उसमें स्टेट्स वगैरह पढ़ लेना। इस जोनल काउंसिल में जो चेयरपर्सन होते हैं वो हमेशा होम मिनिस्टर रहते हैं, जो चीफ मिनिस्टर होते हैं रिस्पेक्टिव स्टेट्स के वो आपके वाइस चेयरमैन होते हैं। हर जो मीटिंग होती है वो रोटेशनल बेसिस के ऊपर होती है, पहले एक स्टेट का सीएम आपका वाइस चेयरमैन बनेगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा। एक साल में जो एक मीटिंग होती है आपकी, और वाइस चेयरमैन जो होता है एक स्टेट का सीएम होगा, ठीक है, और अगली मीटिंग में दूसरा सीएम होगा, तीसरी मीटिंग में तीसरा होगा, ये ध्यान रखना है। बाकी एडवाइज़र वगैरह एक बार रीड कर लेना, ठीक है। बाकी ये दोनों बड़े इंपॉर्टेंट हैं, चेयरमैन और वाइस चेयरमैन बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं यहाँ पे। अब देखिए जी, थर्टींथ स्टैंडिंग कमेटी जो ईस्टर्न जोनल काउंसिल की हुई है, और इसको चेयर किसने किया है, होम मिनिस्टर ने, जो पटना में मीटिंग हुई है। सिंपल सा क्वेश्चन है, बाकी तुम्हें मैंने सारा बता दिया, छः की छः जोनल काउंसिल के बारे में बात कर ली।
डॉक्टर ऑन व्हील्स, ये एक एम्बुलेंस सर्विस लॉन्च करी गई है, ये जम्मू कश्मीर में लॉन्च करी गई है, कठुआ डिस्ट्रिक्ट में। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने डिजिटल हेल्थ मिशन लॉन्च किया था और जिसमें लोगों को डोर स्टेप तक मेडिकल कंसल्टेशन आपकी प्रोवाइड करने की बात करी थी। ये डॉक्टर ऑन व्हील्स भी यही करेगा और ये सीनियर डॉक्टर्स को अक्रॉस द कंट्री या मतलब लोगों तक जो है पहुंचाएगा, रिमोट एरियाज़, कठुआ वाले एरियाज़ में जहाँ पे सर्विसेज नहीं है उनको ये प्रोवाइड करेगा। और ऐसी ये पहली डिजिटल हेल्थ केयर है, डिजिटल हेल्थ मिशन, जो आपकी डिजिटल मोड के ऊपर जो है लॉन्च करी गई है। न्यूज़ सोर्स ये है आपका, ठीक है। अब क्वेश्चन देखिए जी स्क्रीन के ऊपर क्या कहता है, कौन सी स्टेट ने टेलीमेडिसिन सर्विसेज लॉन्च करी है doctor on wheels ambulance service? ये ऑब्वियसली बात है Jammu Kashmir Kathua district. Answer number क्या बनेगा? C is the correct answer, Jammu Kashmir Kathua district. अब क्वेश्चन यहाँ पे ध्यान रखना है, अब मेरे दिमाग में एक क्वेश्चन और आता है, national health policy. National health policy 2017 की लॉन्च करी गई, जिसमें बोला गया 2.5% हम जीडीपी का खर्च किया करेंगे हेल्थ के ऊपर, 2025 तक खर्च किया करेंगे, ठीक है, मतलब इसका टारगेट है ये 2025 तक का। और नेशनल हेल्थ पॉलिसी में ऑब्जेक्टिव क्या रखे गए हैं, जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी हमारी 67.5, 67.5 है, उसको 70 साल करेंगे 2025 तक। और आईएमआर इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, जो बच्चों की डेथ हो जाती है, 28 करेंगे 2019 तक। चाइल्ड मोर्टेलिटी जो है 23 तक बाय द ईयर 2025। बाकी ग्लोबल 2020 एचआईवी टारगेट जो 90 90 90, ये टारगेट अकॉर्डिंग टू 2020 क्या है कि 90% उन लोगों को ट्रीट करेंगे जिनको स्टेटस मिल चुका है कि भाई वो एचआईवी पॉजिटिव हैं। 90% जो एचआईवी इन्फेक्शन से डायग्नोज हो चुके हैं उनको एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी देंगे। 90% जिनको एंटीवायरल थेरेपी मिल चुकी है उनको वायरल सप्रेस करने की आ, मतलब आ, जो है उनको अटेंड किया करेंगे कि उनकी वायरल सप्रेशन जो है हो जाए। नेशनल हेल्थ पॉलिसी में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपको, लेकिन मेरे लिए, मेरे अकॉर्डिंग अगर मैं एग्जामिनर हूँ ना तो ये पहले दो स्टेटमेंट बड़े इंपॉर्टेंट हैं और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है 2.5, ये नेशनल हेल्थ पॉलिसी 2017 के अकॉर्डिंग देखने को हमें मिल रहा है। दिस इज़ इंपॉर्टेंट. ये सिंपल सा क्वेश्चन है, एक बार नज़र मार लेते हैं। नेशनल वाटर अवार्ड जो है न्यू दिल्ली में दिया गया, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति देती है ये, और मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ये प्रोवाइड करती है हमें। और ये कौन सी स्टेट को दिया गया है? मध्य प्रदेश को दिया गया है, आंसर नंबर वन। लेकिन एक चीज़ आपको मैं बता दूं, अगर डिस्ट्रिक्ट पूछा तो गंजम डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा का, अगर पंचायत पूछा तो तेलंगाना में दैट इज़ जंगन जगन्नंदापुरम ग्राम पंचायत और भद्रा इट्स कॉल्ड भद्रा भद्रा भद्राद्री और कोथागुदेम डिस्ट्रिक्ट ऑफ तेलंगाना को डिस्ट्रिक्ट की बात करी जाए तो ये मिला है, आई मीन पंचायत की बात करेगी तो ये मिला है। Department of water resources river development Ganga rejuvenation ministry of Jal Shakti के अंतर्गत आती है, मैंने आपको बताया था, और पहली बार अवार्ड 2018 में दिया गया था। तो स्टेटमेंट करके पेपर में कैसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है यहाँ से।
नेक्स्ट अगेन बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। अच्छा, एक चीज़ आपको मैं बता दूं, मध्य प्रदेश न्यूज़ में काफ़ी रहता है। अभी मध्य प्रदेश में जो गोंड पेंटिंग है, जो ट्राइबल पीपल सेलिब्रेट बनाते हैं, तो गोंड पेंटिंग को जीआई टैग मिला है, ये ध्यान रखना है। और जो मैंने आपको अभी बात करी थी खेलो यूथ इंडिया गेम्स, क्योंकि विंटर गेम्स तो गुलमर्ग में हो रही है, खेलो यूथ गेम्स जो हो रही हैं वो मध्य प्रदेश भोपाल में देखने को आपको मिल रही हैं। अभी ज्वाइंट कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई थी, वो भी भोपाल में मध्य प्रदेश में देखने को हमें मिली थी, याद रखना। कौन सी कंट्री ने जीता है वर्ल्ड स्क्वैश चैंपियनशिप जीता है अभी रिसेंटली? तो इजिप्ट ने जीता है, मिस्र ने जीता है। Answer number one is the correct answer. अच्छा, इजिप्ट से मेरे दिमाग में क्वेश्चन आया, अभी हमारी इंडिया ने इजिप्ट के साथ साइक्लोन वन जो है एक्सरसाइज करी है और ये ज्वाइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज है, ये राजस्थान में देखने को हमें मिली थी। और इजिप्ट के जो प्रेसिडेंट हैं that is Abdel Fattah El Sisi, ये अभी जब हमारा ट्वेंटी सिक्स ऑफ जैन को रिपब्लिक डे सेलिब्रेट किया गया था तो उस टाइम पे जो है चीफ गेस्ट ये थे। और एनडीबी न्यू डेवलपमेंट बैंक जिसके हेडक्वार्टर शंघाई चाइना में देखने को मिलते हैं, उसका ये फुल फ्लैज मेंबर बन चुका है, मेंबर बन चुका है एनडीबी का। और एनडीबी बैंक किसका है? ब्रिक्स का, ये याद रखना है आपको, Brazil, Russia, India, China, South Africa का। Answer number one is the correct answer. Sports ministry ने ट्रैवल और अकोमोडेशन इंडियन स्पोर्ट्स पर्सन की कितने परसेंट इंक्रीज़ कर दी है? 66% जो है आपकी इंक्रीज़ कर दी है। इसमें अब जो आपके एथलीट हैं वो 250 डॉलर पर डे जो है खर्च कर सकते हैं अब्रॉड में, तो ध्यान रखना है। Answer number four, sixty six percent. US senate ने नॉमिनेशन दिया है फर्स्ट मुस्लिम जज को as a first Muslim women as a federal जज। ये किसको दिया गया है? That is Nusrat Jahan Chaudhary को। Answer number one is the correct answer, Nusrat Jahan Chaudhary, answer number one. Very very important question, clear. So guys ये थे current affairs हमारे, तो कैसे लगे ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। Instagram और जो है टेलीग्राम के ऊपर आप कनेक्ट करना, सारे लिंक जो हैं डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में है। टेलीग्राम चैनल के ऊपर आप हंड्रेड परसेंट ज्वाइन करना, क्योंकि यहाँ पे सारी क्लासेस, लेक्चर, पीडीएफ सब कुछ मैं यहाँ पे शेयर करूँगा, ठीक है। और जो भी आपके सुझाव हैं Instagram या टेलीग्राम के ऊपर आप मुझे शेयर कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में है। आप मेरे पेड कोर्स के माध्यम से भी पढ़ सकते हो और आपको मेरे सारे पेड कोर्सेज चार सौ निन्यानवे रुपये में मिलेंगे। आपको कोड यूज़ करना है VIP499। अगर आप ये कोड यूज़ करते हैं तो आपको course just four ninety nine rupees में आपको मिलेगा। ये सारे कोर्सेज आपको अवेलेबल मिलेंगे। StudyIQ ऐप और वेबसाइट के ऊपर हैं। ये मेरे सारे कोर्सेज मेरे द्वारा बनाए गए हैं। सर्च बार में StudyIQ ऐप और वेबसाइट में Dr Vipan Goyal लिखना तो भी आपको ये सारे कोर्सेज दिख जाएंगे। Otherwise Dr Vipan Goyal courses खोलना, वहाँ पे आपको ये सारे कोर्सेज दिख जाएंगे। नहीं तो कमेंट सेक्शन या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे कोर्सेज हैं। अगर आप PCS, CDS, CAPF या इक्विवेलेंट एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप State PCS का Mahapack लीजिए। अगर आप वन डे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो SSC Mahapack लीजिए। इन दोनों कोर्स, इन Mahapacks में हमारे तीन तीन कोर्सेज हैं जो हमारे बेस्ट कोर्सेज हैं। ये फुल फ्लैश तैयारी आपकी State PCS, CDS, CAPF की हो जाएगी। यहाँ पे सारे वन डे एग्जाम की फुल फ्लैश तैयारी हो जाएगी। लेकिन अगर आप सिंगल कोर्स बाय करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं।
अगर अगर आप Mahapack परचेज करते हैं और VIP499 coupon code लगाते हैं तो आपको जो प्राइस है वो ट्रिपल नाइन रुपीज़ भी आपको आपको मिलेगी और सिंगल कोर्स आपको जस्ट फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का आपको मिलेगा। चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज को पढ़ना चाहते हैं, एम सी क्यूज टेन थाउजेंड लीजिए, पीसीएस का क्रैश कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये लीजिए, ठीक है, और जीए लाइव बैच लीजिए अगर आप थियरी पढ़ना चाहते हैं, तो जो भी आपको अच्छा लगे कर सकते हैं, ठीक है। Thank you so much guys और ऑल द बेस्ट। और अगर आपको कुछ ना पता लगा तो अगेन मुझे Instagram या Telegram के ऊपर मैसेज करके पूछ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएंगे। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.